गुड मॉनिं क्लास एक बार फिर आपसे कनेक्ट हुए हुए विद्ध्य व्यार स्कूल की यूट्यूब चैनल पर एक्साइज 5B के लिए और 5B जो जैसा कि आपको पता है 5 चैट्टर जो है डिवीजन का है भाग का है डिवाइड का है इसमें आज आपको एक नई चीज सीखने को मिलने वाली है आपको पता है सभी को डिवाइड हम ऐसे करते हैं तो ये मान लीजिए 8 का कर रहे हैं और यहां 35 लिखा है तो हमें 4 से 5 चीज़े हम सीखने वाले हैं तो 8 4 जा 32 और यहां ये 3 बचा अब हम इन चीज़ों के बारे में जानते हैं कि ये क्या है ये क्या है ये क्या है है ना और ये नंबर क्या है इन चारों के बारे में आज हम लिखने वाले हैं तो यह सबसे आगे होता है इसका डिवाइड किया जा रहा होता है वो डिवाइजर होता है diviser diviser ओके जिसमें divide दिया जा रहा है जिसके अंदर divide जा रहा है वो divide end होता है क्या होता है? divide end yes, divide end और जितनी time table पढ़के आए हुए है उसको वो cutie end होता है ये तो बिल्कुल major होते हैं तीनों और जो last time बचा रहा होता है ठीक है? जो last time बचेगा जाके वो remainder होता है ये चारों चीज़ें आपको आज सीखनी है और I think बड़ा समझ में आ गया होगा मैं एक बार quickly थोड़ा remind करा देता हूँ जिससे divide दिया जा रहा है वो divisor है, divisor है, divisor है जिसमें divide दिया जा रहा है वो divide end है divide देने के बाद जो एधर answer आता है जो time हम table पढ़ते हैं वो cutie end होता है और उसके बाद जो नीचे minus करने के बाद बचता है वो remainder होता है clear? आईए exercise का हम पहला question लेते हैं आपको बताना है कि ये जिस पर circle है उसको वो क्या determine कर रहा है यानि 3 दिया था 15 दिया था और ये 5 time इसका table पढ़ा गया और इनने circle का मना दिया है इस पर तो इसका नाम बताना है ये क्या है ये circle वाला है वो क्या है देखिए क्या लेखा है सरने QT end क्या है QT end है पहला हो गया first का E E ले लेते हैं E ले लिया हमने E कैसे दिया है 9 का हम डिवाइड कर रहे है 45 में तो 5 आरा circle किस पर 9 के circle वाला 9 क्या है पता है आपको डिवाइजर है क्या है डिवाइजर इसी प्रकार इसका एक कुशन और ले लेते हैं जिसमें जैसे QT end हो गया डिवाइजर हो गया डिवाइड बारा लेते हैं जो कि ये H क्या किया है इनने 8 का डिवाइड किया है 40 में और 5 आया है और इनने circle इस पर लगा दिया तो इस circle किस पर लगा आया है 40 पर जो कि क्या है एक डिवाइड I think आप लोगों को बहुत अच्छी तरीका समझ में आ गया होगा कि अब लाम बताने इस पर circle लगा हुआ है उसका कि वो किसको डिवाइड कर रहा है वो क्या डिवाइजर है डिवाइड एंड है या QT end है डिवाइड इसमें नहीं पूछे गए रिवाइडर वाली अगली एक्साइज रहेगी इसी के साथ ये जो एक्साइज है 5B वो कंपलीट होती है जल्दी मुलाकात होती है आप से 5C के साथ अब तक के लिए take care good bye